हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 9 नवंबर 2023 और 9 नवंबर 2023 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो, लेकिन उससे पहले हम कर लेते हैं लास्ट क्लास का रिवीजन। तो देखिए, लास्ट क्लास में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के बारे में। तो देखिए, इसका जो मेगा फूड इवेंट का दूसरा संस्करण है ये आयोजित हुआ है नई दिल्ली में। पीएम मोदी ने गरीब कल्याण अन्न योजना का विस्तार कब तक करने का ऐलान किया है? तो देखिए, 2023 के दिसंबर में ये ख़त्म होने वाली थी स्कीम, लेकिन अब इसे पाँच सालों के लिए बढ़ा दिया है और कर दिया है 2028 तक। फिर अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का पचानवेवा सदस्य ये बना है चिली। आईक्यू एयर के वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर तो ये है नई दिल्ली। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले बल्लेबाज तो ये हैं एंजेलो मैथ्यूज। देश के मुख्य सूचना आयुक्त तो ये बने हैं हीरालाल समारिया। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस तो मनाते हैं सात नवंबर को। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2030 का खिताब ये जीता है पंजाब ने। वही बात करें बैलन डी और पुरस्कार 2023 की, तो महिला वर्ग में जीता है एटाना बोनमती ने और पुरुष वर्ग में जीता है लियोनल मेसी। रिकॉर्ड आठवीं बार इन्होंने ये खिताब अपने नाम किया है। अब बढ़ते हैं आज की करंट अफेयर की ओर, और, और आज की करंट अफेयर की वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है? तो देखिए, अभी हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन ये राज्य सरकार ने जारी करने का ऐलान दिया है। तो यहाँ पे बात की गई किस राज्य सरकार ने ये बात की है, तो सही आंसर होगा तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर जो डी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए, हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने भारत सरकार के वन्यजीव आवास कार्यक्रम के एकीकृत विकास के तहत प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है और इसे 2023-24 के दौरान 8.13 करोड़ रुपए की लागत से लागू किया जाएगा और इसके तहत सात प्रतिशत जो राशि है वो केंद्र सरकार देगी, वहीं जो बाकी बची हुई चालीस प्रतिशत की राशि है वो राज्य सरकार देगी। अब देखिए, प्रोजेक्ट डॉल्फिन इसकी शुरुआत या लागू करने का आदेश दिया है तमिलनाडु ने। तो जान लेते हैं इसके बारे में, जिसकी राजधानी है चेन्नई, मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन, राज्यपाल तो यह है आर एन रवि। नेशनल पार्क की बात करें तो यह है अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान और दूसरा यहाँ पर मधुमलाई राष्ट्रीय नेशनल पार्क, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तमिलनाडु का मैप एक बार देख लेते हैं। तो देखिए, इसके जो बॉर्डरिंग स्टेट हैं वो है आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, इधर आप देखेंगे केरल, और यहाँ पे तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में आपको एक जलडमरू मध्य भी देखने के लिए मिलेगा, जिसे हम जानते हैं पाक जलडमरू मध्य के नाम से। अब देखिए, ऑप्शन के माध्यम से हम कुछ और इन्फॉर्मेशन को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि महाराष्ट्र की बात करें तो लोकायुक्त विधेयक को लाने वाला या पेश करने वाला पहला जो राज्य है वो कौन सा है? ये महाराष्ट्र है। बिहार की बात करें तो जाति आधारित गणना कराने वाला ये पहला राज्य है बिहार। मध्य प्रदेश की बात करें तो देखिए, हवाई मार्ग से यानी कि हवाई मार्ग के माध्यम से तीर्थ यात्रा कराने वाला ये पहला राज्य है आपका कौन? मध्य प्रदेश। ठीक है, तो प्रोजेक्ट डॉल्फिन इसकी शुरुआत हुई है कहाँ से? तमिलनाडु में। इसको लागू करने का आदेश दिया है, तो ध्यान रखना ऑप्शन नंबर डी। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो कि है आपका नाटो ने शीत युद्ध सुरक्षा संधि यानी कि कोल्ड वॉर सिक्योरिटी ट्रीटी का औपचारिक रूप से इसे निलंबित कर दिया है। नाटो का मुख्यालय ये कहाँ पर है? देखिए न्यूज़ में कोई भी अगर आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन रहता है तो आपको इसका मुख्यालय, उसकी स्थापना, ये सब आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर जिक्र आया है नाटो का, तो जान लेते हैं इसका मुख्यालय ये कहाँ पर है। तो देखिए इसका मुख्यालय ये है ब्रसेल्स में। तो ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन ये नाटो ने हाल ही में शीत युग युद्ध युग की सुरक्षा संधि यानी कि cold war era security treaty का औपचारिक रूप से निलंबित करने की घोषणा कर दी है। नाटो की बात करें तो इकतीस इसमें मेंबर हैं और उसमें से अधिकांश ने उन्नीस सौ नब्बे में यूरोप में पारंपरिक सशस्त्र बलों की संधि पर हस्ताक्षर जो है वो किए थे। और अभी जो इसका इकतीसवां मेंबर बना था, कल ही मैंने आपको बताया कौन सा था, ये फिनलैंड था। नाटो की बात करें तो फुल फॉर्म है इसकी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई थी नाइनटीन फोर्टी नाइन में, मुख्यालय इसका ब्रसेल्स बेल्जियम में। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको इस क्वेश्चन से ध्यान रखनी है। और नाटो का मुख्यालय तो ये है ब्रसेल्स बेल्जियम में। अब देखिए ऑप्शन के माध्यम से हम और कुछ हेडक्वार्टर को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि पेरिस की बात करें तो पेरिस में आपको हेडक्वार्टर देखने के लिए मिलेगा यूनेस्को का। यूनेस्को भी काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत के टोटल बयालीस स्थल को अब हो चुके हैं, जिसमें जो बयालीसवें नंबर का अभी रिसेंटली बना है यह है कौन सा? यह है कर्नाटक के होयसल मंदिर। ठीक है, और इकतालीसवें नंबर का बना है शांति निकेतन, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए न्यूयॉर्क की बात करें तो न्यूयॉर्क में आपको यूनिसेफ का हेडक्वार्टर देखने के लिए मिलेगा और साथ ही में यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर भी आपको यहीं देखने के लिए मिलेगा। लॉसेन की बात करें तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर भी आपको कहाँ देखने के लिए मिलेगा? ये मिलेगा लॉसेन में। तो ये हमने डिस्कस किए हैं आपके कुछ अदर इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर्स को। और यहाँ पर पूछा है नाटो के बारे में, तो ध्यान रखना ब्रुसेल्स इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है आपका, वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज ये कौन बने हैं? तो देखिए वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज ये दोहरा शतक लगाने वाले जो बल्लेबाज बने हैं ये बने हैं Glenn Maxwell. Option number A आप यहाँ पर याद रखेंगे। और ये ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी हाल ही में जो है विश्व में सबसे तेज दोहरा शतक लगाया है वर्ल्ड कप में। तो देखिए यह है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अब ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं ग्लेन मैक्सवेल, इन्होंने वनडे विश्व कप में इतिहास रचा है, दोहरा शतक इन्होंने लगाया है और इन्होंने मैक्सवेल का जो स्कोर रहा है वो है दो सौ एक नाबाद, ये भी आपको ध्यान रखना है।
और ग्लेन मैक्सवेल से आप एक और चीज़ याद रख सकते हैं कि जो अभी वर्ल्ड कप चल रहे हैं फ़िलहाल भारत में, तो उसमें सबसे ज़्यादा सबसे तेज सेंचुरी लगाने का रिकॉर्ड भी इन्होंने अपने नाम किया है। सिर्फ 40 बॉलों में इन्होंने जो है अपनी सेंचुरी को कंप्लीट किया इस वर्ल्ड कप में। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए डेविड वार्नर की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा आईपीएल पारी खेलने वाले विदेशी कप्तान हैं डेविड वार्नर, ये भी ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। एम एस धोनी से आप याद रख सकते हैं कि अभी हाल ही में एस बी आई, लेज, इन सब का हेडक्वार्टर बना है कौन, सॉरी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं कौन, एम एस धोनी। और विराट कोहली की बात करें तो देखिए अभी इन्होंने अपना फोर्टी नाइन्थवीं सेंचुरी लगाई है और साथ ही में सचिन तेंदुलकर जी के रिकॉर्ड को बराबरी इन्होंने कर दी है, ठीक है। फिर लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम किया है? तो देखिए लॉन लॉन टेनिस में अभी हाल ही में नोवाक जोकोविच ने पेरिस मास्टर का खिताब अपने नाम कर लिया है। ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए स्टार टेनिस खिलाड़ी हैं सर्बिया के, नाम है इनका नोवाक जोकोविच। इन्होंने सातवीं बार पेरिस मास्टर का खिताब अपने नाम कर लिया है। फाइनल में इन्होंने ग्रिगोर दिमित्रोव को हराया है और 36 वर्षीय जोकोविच ने टूर्नामेंट के सबसे उम्रदराज चैंपियन के रूप में अपने ही रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। जोकोविच का ये चालीसवां मास्टर्स है और एक हज़ारवां खिताब है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए राफेल नडाल की बात करें तो टेनिस के ही खिलाड़ी हैं और स्पेन से बिलोंग करते हैं। लुइस हैमिल्टन की बात करें तो फार्मूला वन के ये ड्राइवर हैं, इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं और मर्सिडीज़ के ड्राइवर हैं। लिएंडर पेस की बात करें तो देखिए अभी हाल ही में हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले एशियाई कौन है, तो ये हैं लिएंडर पेस। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको इस क्वेश्चन से ध्यान रखनी है। फिर हाल ही में चाणक्य रक्षा संवाद 2023 का आयोजन ये कहाँ किया गया? तो देखिए चाणक्य रक्षा संवाद का आयोजन अभी हाल ही में ये हुआ है दिल्ली में। ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए हाल ही में नई दिल्ली में चाणक्य रक्षा संवाद 2023 का नवंबर 2023 में आयोजन किया गया है और इस संवाद का को जो है उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने संबोधित किया है। इस संवाद में basically AI, robotics, quantum, semiconductor, biotech, drone और हाइपरसोनिक जैसी तकनीकों पर चर्चा की जाएगी। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए मुंबई की हम बात कर लेते हैं तो मुंबई में अभी हाल ही में पहला हल्दी सम्मेलन ये आयोजित किया गया था। बेंगलोर की बात करें तो देखिए बेंगलोर में एशिया का सबसे बड़ा जो एरोस्पेस है उसका उद्घाटन किया है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। और लखनऊ की बात करें तो लखनऊ में यूपी का पहला बंदरवन ये स्थापित होगा।
ठीक है, अगला प्रश्न है आपके लिए कि महिला हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? तो देखिए अगर हम बात करें महिला हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 की, तो ये खिताब जीता है भारत ने। ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए भारत में खेले गए एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 के फाइनल में भारतीय हॉकी भारतीय महिला हॉकी टीम ने जापान को चार जीरो से हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया है और भारत ने दूसरी बार इस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले 2016 में सिंगापुर में भारतीय महिला टीम ने अपना पहला खिताब जीता है। महिला हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का आयोजन ये हुआ था कहाँ पर? ये हो रहा था रांची, झारखंड में। अब कुछ अदर ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे जर्मनी की बात करें तो देखिए पिछले साल जो हॉकी वर्ल्ड कप मेंस का खिताब हुआ आ, हुआ था वो जीता था जर्मनी ने, हालांकि ये आयोजित हुआ था भारत में। अर्जेंटीना की बात करें तो देखिए फीफा मेंस वर्ल्ड कप ये जीता था अर्जेंटीना ने। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो पिछले साल महिला का जो वुमेन्स वर्ल्ड कप हुआ था ये जीता था किसने? ऑस्ट्रेलिया ने। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। फिर अक्टूबर 2022 से सितंबर 2023 तक अमेरिका में अवैध रूप से घुसने वाले कितने भारतीयों को गिरफ्तार किया है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि छियानवे हज़ार नौ सौ सत्रह। ठीक है, अब इसमें क्या था देखिए यूएस कस्टम और बॉर्डर प्रोटेक्शन डेटा के अनुसार अक्टूबर 2022 से सितंबर 2023 तक अमेरिका में अवैध रूप से घुसने वाले छियानवे हज़ार नौ सौ सत्रह भारतीयों को गिरफ्तार किया गया है। किस बॉर्डर पर कितने भारतीय पकड़े हैं ये जान लेते हैं। तो देखिए छियानवे हज़ार नौ सौ सत्रह भारतीयों में से तीस हज़ार दस भारतीय ये यूएस कनाडा बॉर्डर से पकड़े गए हैं। और वहीं बात करें अगर हम इसके अलावा इकतालीस हज़ार सात सौ सत्तर भारतीय ये यूएस मैक्सिको बॉर्डर को पार करते हुए गिरफ्तार हुए हैं। अमेरिकी सांसद जेम्स लैंगफोर्ड ने नवंबर 2023 को संसद में कहा था कि पिछले एक साल में लगभग पैंतालीस हज़ार भारतीयों ने अवैध रूप से अमेरिका की दक्षिणी सीमा पार की है, जबकि छियानवे हज़ार नौ सौ सत्रह ये लोग गिरफ्तार हुए हैं। जेम्स लैंगफोर्ड ने बताया कि ये भारतीय बहाना देते हैं कि उन्हें अपने देश भारत में ही डर लगता है। ऐसा कहकर ये लोग अंतर्राष्ट्रीय कानून का सहारा लेते हैं जिसके अनुसार वे शरणार्थी माने जाते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना ये टोटल कितनी संख्या है इनकी, ये है छियानवे हज़ार नौ सौ सत्रह। और ये कहाँ कहाँ के बॉर्डर पे पकड़े गए हैं? तो ये पकड़े गए हैं यूएस कनाडा और यूएस मैक्सिको के बॉर्डर पे। अगर हम देखिए थोड़ा रफ मैप ड्रॉ करें तो बीच में आपको यूएस से देखने के लिए मिलेगा, इसके ऊपर है कनाडा और नीचे की तरफ आपको देखने के लिए मिलेगा मैक्सिको। इन दोनों के बीच में जो बाउंड्री है या आप कह सकते हैं रेखा, ये है फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन। और साथ ही में आप ये भी याद रख सकते हैं कि इन दोनों के बीच में जो बॉर्डर बनाती है इंटरनेशनल बॉर्डर, तो ये सेंट लॉरेंस रिवर रिवर। और इसके नीचे यूएस और मैक्सिको की बात करें तो यहाँ पर जो एक रिवर है जो इंटरनेशनल बॉर्डर बनाती है ये है रियो ग्रैंडी रिवर। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है आपका।
फिर हाल ही में कौन सी राज्य सरकार ने गाय जनगणना ये कराएगी? तो देखिए गाय जनगणना ये कराने वाली सरकार जो है ये है उत्तर प्रदेश की सरकार, तो ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए उत्तर प्रदेश सरकार राज्य भर में गायों की जनसंख्या कराएगी और जनसंख्या तीन श्रेणियों में की जाएगी। इन श्रेणियों में पशुपालकों के पास निराश्रित पशुओं, सड़कों पर छोड़ी गई गायें और कान्हा उपवनों की संख्या निर्धारित करना शामिल है। सीएम जो यूपी के सीएम है इन्होंने जियो टैगिंग लागू करने का भी आदेश दिया है और पहले चरण में गायों की गिनती की जाएगी। अगले चरण में सरकार गायों को उपयुक्त आवास उपलब्ध कराने के लिए एक योजना बनाएगी और लागू करेगी। अब ये हुआ है यूपी के द्वारा, तो जान लेते हैं यूपी के बारे में। राजधानी है लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं यहाँ के आनंदीबेन पटेल। नेशनल पार्क जो है वो Dudhwa, Pilibhit, Amangarh, Ranipur wild life sanctuary काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लोकसभा की सीटें हैं अस्सी, राज्यसभा की सीटें हैं इकतीस। ये है आपका यूपी का मैप, जान लेते हैं इसकी बॉर्डरिंग स्टेट को। तो सबसे ऊपर आपको देखने के लिए मिलेगा हिमाचल प्रदेश, उसके बाद उत्तराखंड, और फिर आप नीचे की तरफ आएंगे तो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और इधर आपका राजस्थान और हरियाणा। एक यहाँ पे यूटी भी लगती है दिल्ली, और इधर आपकी कंट्री है नेपाल। तो याद रखेंगे सबसे ज़्यादा स्टेट से बॉर्डर शेयर करने वाला कौन सा राज्य है, तो ये है आपका उत्तर प्रदेश। अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए बिहार ने भी जाति आधारित गणना जो है वो कराई है। इसके बाद राजस्थान ने भी बोला है कि वो भी जाति आधारित आधारित जो गणना है वो कराएगी। मध्य प्रदेश से अगर हम रिलेट करें तो देखिए यहाँ पर आप याद रख सकते हैं सांची के बारे में कि देश का पहला सोलर सिटी ये बनने जा रही है मध्य प्रदेश के सांची में। फिर है भारत अमेरिका के किस शहर में नया वाणिज्य दूतावास खोलेगा, तो ये खोलेगा सिएटल में। ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए भारत अमेरिका के सिएटल में नए वाणिज्य दूतावास खोलेगा। घोषणा के सात साल बाद भारत अमेरिका के सिएटल में एक नया वाणिज्य दूतावास खोलने के लिए तैयार है। प्रकाश गुप्ता सिएटल में मिशन में महावाणिज्य दूतावास होंगे और वह वर्तमान में विदेश मंत्रालय में यूएनपी प्रभाग में संयुक्त सचिव के रूप में कार्यरत हैं। 2016 में भारत ने अमेरिका के सिएटल में वाणिज्य दूतावास खोलने की घोषणा की थी और संयुक्त राज्य अमेरिका ने बेंगलुरु और अहमदाबाद में दो नए वाणिज्य दूतावास खोलने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। अमेरिकी वाणिज्य दूतावास वर्तमान में कहाँ कहाँ है, तो यह चेन्नई में, हैदराबाद में, कोलकाता और मुंबई में। तो ध्यान रखना ये शहर अमेरिका के किस शहर में खोलेगा भारत अपना दूतावास, तो ये खोलेगा सिएटल में। अदर ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए वाशिंगटन डीसी की बात करें तो यहाँ पर आपको हेडक्वार्टर देखने के लिए मिलेगा वर्ल्ड बैंक का, साथ ही में आईएमएफ का, और इसके अलावा जो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है नासा, उसका हेडक्वार्टर भी आपको यहीं देखने के लिए मिलेगा। न्यूयॉर्क की बात करें तो देखिए यूएन का हेडक्वार्टर है यहाँ पर, और अगर हम बात करें कैलिफोर्निया की तो जो एप्पल कंपनी है उसका हेडक्वार्टर आपको यहीं देखने के लिए मिलेगा। एप्पल वही जिसने भारत में अपना पहला स्टोर ये खोलेगी बीकेसी यानी कि आपका बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर एक किस देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बनी है? तो ये है आपकी बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। तो ये है शेख हसीना जो कि प्रधानमंत्री हैं कहाँ की, बांग्लादेश की, और सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बनी है। शेख हसीना देखिए बात की है दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला, और ये कितने वर्ष की है? छिहत्तर वर्ष की आयु में बांग्लादेश के इतिहास में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली प्रमुख बन गई हैं। बांग्लादेश की बात करें, राजधानी है ढाका, मुद्रा है यहाँ की टका, राष्ट्रपति है शहाबुद्दीन चुप्पू और प्रधानमंत्री तो ये हैं शेख हसीना। यहाँ पर आप देख सकते हैं बांग्लादेश के मैप को, ढाका इसकी कैपिटल है और यहाँ पे आप देखेंगे ब्रह्मपुत्र रिवर और इधर से गंगा रिवर ये मिलके डेल्टा बनाती है जिसको हम जानते हैं सुंदरवन डेल्टा के नाम से। ये भी आपको ध्यान रखना है। अदर ऑप्शन में डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट महिलाओं को। तो देखिए तंजानिया से आप रिलेट कर सकते हैं यहाँ की राष्ट्रपति जिनका नाम है सामिया सुलू हसन। तो इन्हें अभी हाल ही में जेएनयू ने यानी कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी ने अपनी मानद उपाधि सम्मानित किया है और ये तंजानिया की राष्ट्रपति हैं और ऐसा सम्मान पाने वाली ये पहली महिला बन गई हैं। इटली की बात करें तो देखिए यहाँ पर आप याद रख सकते हैं इटली की जो प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है जॉर्जिया मेलोनी, ये अभी जो नीति आयोग की बैठक हुई थी उसमें मुख्य अतिथि के रूप में इन्हें इन्वाइट किया गया था। अमेरिका की अगर हम बात करें वाइस प्रेसिडेंट की जो कि है कमला हैरिस, ये भारतीय मूल की हैं, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के लिए, हाल ही में किस राज्य को ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023 प्राप्त हुआ है? तो ये हुआ है केरल को, ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए केरल को ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड प्राप्त हुआ है। टिकाऊ और महिला समावेशी पहल को बढ़ावा देने के लिए केरल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन को ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023 प्राप्त हुआ। केरल की बात करें, राजधानी है तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री पिनरई विजयन, राज्यपाल तो ये आरिफ मोहम्मद खान। अब कुछ करंट अफेयर को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे केरल जो है राज्य सर्व, सरकार जो है सर्वाइकल कैंसर की रोकथाम के लिए टीकाकरण कार्यक्रम शुरू करेगी। ओनम का सबसे शुभ दिन थिरु ओनम केरल में मनाते हैं। भारत में पहली बार सोलर बोट की शुरुआत सूर्यांशु। मालाबार नदी महोत्सव का नौवां संस्करण ये शुरू हुआ है कहाँ पर? केरला में। अब देखिए कुछ स्टैटिक पोर्शन को हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय तो ये था लॉर्ड विलियम बेंटिक। भारत में पहली रेल ट्रेन कब चली थी? तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन डलहौजी के टाइम पे। 1857 का जो विद्रोह था उसमें बहादुर शाह जफर को निर्वासित किया था रंगून में। 57 के जो विद्रोह में नेतृत्व किया था बिहार का कुंवर सिंह ने। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय। वेदों की ओर लौटो स्वामी दयानंद। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष तो ये थी एनी बेसेंट, जबकि भारतीय अध्यक्ष थी कौन? सरोजनी नायडू। अभिनव भारत के संस्थापक तो ये थे वी डी सावरकर। भारतीय क्रांति की माता तो ये है मैडम भिकाजी कामा आ, कामा रुस्तमा।
तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आज की ट्रिक में हम डिस्कस करेंगे बाबर के द्वारा लड़े गए युद्ध। तो देखिए, यह पान खा चल घर यानी कि पानीपत का युद्ध है 1526 में, खानवा का युद्ध 1527 में, चंदेरी का युद्ध 1528 में और घाघरा का युद्ध 1529 में। बाबर वही जिन्होंने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। और ट्रिक मैंने आपको बताई है क्या है, ये है आपकी पान खा घर चल, पा से पानीपत, खा से खानवा, च से चंदेरी और घ से आप घाघरा को याद रख सकते हैं। कल मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, एक क्वेश्चन आपसे मैंने पूछा था किसके बारे में, श्री अन्न महोत्सव का उद्घाटन ये कहाँ हुआ है, तो सही आंसर है इसका लखनऊ। और आज का आपके लिए प्रश्न है, हाल ही में यूनेस्को ने किस शहर को संगीत का शहर ये नाम दिया है, ये आपको बताना है। साथ ही में यूनेस्को से संबंधित और इस क्वेश्चन से संबंधित जो भी डिटेल है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। आज के लिए इतना ही है। इसके अलावा इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देती हूँ, इंस्टाग्राम पे आप जुड़ सकते हैं जहाँ पर हम आपको डेली वन लाइनर फॉर्मेट में करंट अफेयर प्रोवाइड कराते हैं। साथ ही में क्विजेस और इंपॉर्टेंट डेज़ की इमेजेस भी हम आपके साथ शेयर करते हैं। Telegram पर आप जुड़ सकते हैं जहाँ पर आपको सभी वीडियोस की पीडीएफ और साथ ही में Telegram पर डेली आपके साथ क्विज जो है सॉल्व कराया जाता है। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day.